दोस्तों नमस्कार, मैं engineer Ashok Kuwal, motivational speaker, life consultant. दोस्तों, परेशानियां जिंदगी में हर इंसान के पास होती है। हर इंसान किसी ना किसी परेशानी से जूझ रहा होता है, वो छोटी हो या बड़ी हो, हर इंसान किसी ना किसी परेशानी से जूझ रहा होता है। दोस्तों, उसी तरीके से एक किसान था, जो किसान के आंगन में, उसके जो रास्ते में एक पत्थर गड़ा हुआ था। पत्थर था वो कोई पहाड़ का टुकड़ा मान लो, एक छोटा पत्थर था या बड़ा पत्थर था, एक पत्थर था। तो वो जब किसान बाहर निकलता था, वो अपने हल लेकर, अपने जो भी खेती के सामान थे उनको लेकर जब वो खेत में जाया करता था, तो वो उस पत्थर से टकरा जाता था और टकरा के उसको काफी नुकसान होता था। जो वो नुकसान होता था उसको हटाने के लिए वो काफी सोचता था कि यार मैं इस पत्थर को हटाऊं, पत्थर को हटाऊं, लेकिन वो हटाता नहीं था। रोज सोचता था हटाने की, जब उसको नुकसान होता था तब वो उसको हटाने की सोचता था, बस उसको हटाता नहीं था। एक दिन उसको ऐसे जोश आया कि उसको नुकसान बड़ा हो गया, तो उसको दिमाग में आई कि नहीं, आज तो इस पत्थर को हटा कर रहेंगे। तो दोस्तों वो सोचता रहा कि ये पत्थर बड़ा है और वो पूरे गांव वालों को बुलाकर लेकर आता है। पूरे गांव वालों को बुलाकर लेकर आता है कि ये पत्थर को हटवाओ, ये पत्थर मेरा बहुत ज्यादा नुकसान कर बैठा है। तो गांव वाले उसकी हेल्प करने के लिए 4-5 पहलवान लोग आते हैं और उस पत्थर को हटाने के लिए उसकी मदद करते हैं। जब उसको खोदना शुरू किया पत्थर को, तो पता चला वो पत्थर तो छोटा ही था। गांव वाले उसको, आदमी को लड़ने लगे, उसको कहने लगे कि तूने हमको पागल बना दिया है, एक छोटे से पत्थर को तू अकेला नहीं हटा सकता था क्या? इस पत्थर को उठाने के लिए, हटाने के लिए तूने पूरे गांव को इकट्ठा कर लिया। वो खुद भी आदमी शर्मिंदा हुआ और मन ही मन बहुत परेशान भी हुआ कि यार एक छोटा सा पत्थर था और इस पत्थर की वजह से मैं इतना परेशान हो रहा था, ये पत्थर मेरा इतना नुकसान कर चुका है, लेकिन मैं इस पत्थर को हटाया क्यों नहीं, क्यों नहीं हटाया मैंने इस पत्थर को, एक बार हटाने की कोशिश भी नहीं की। उसी तरीके से दोस्तों हर इंसान के साथ ऐसा होता है कि परेशानियां होती है, हम उस परेशानी का एक हवा बनाकर अपने दिमाग की साइकोलॉजी के अंदर बैठा लेते हैं कि दिमाग की साइकोलॉजी वैसी ही बन जाती है कि ये परेशानी हमारी बहुत बड़ी परेशानी है, जबकि वैसी परेशानी वो होती नहीं है, क्योंकि हमारे दिमाग में एक हवा बन जाती है। तो दोस्तों जब किसी भी को भी ऐसी कोई परेशानी आए, क्योंकि परेशानी सबके पास आती है, परेशानी आए तो उन परेशानियों का आकलन करो। कैसे आकलन होगा? उन परेशानियों को लिखो पहले कि आपकी परेशानियां क्या क्या है। दोस्तों मेरे जो भी सेशंस होते हैं, मैं उसमें लोग क्वेश्चन करते हैं कि परेशानी हमारे पास बहुत सारी परेशानियां हैं। जब मैंने उनसे पूछता हूं जब मैं उनसे पूछता हूं कि तुम्हारी 10 परेशानियां गिनाओ, तो वो 2 परेशानियां गिनाने में भी कतराने लग जाते हैं, सोचने लग जाते हैं कि यार कौन सी परेशानी है, क्योंकि वो एक्चुअल परेशानियां उनके पास होती नहीं है। उसी तरीके से हम सबके साथ होता है कि हम परेशानियों का हवा बनाकर तो बैठे रहते हैं कि ये बहुत बड़ी परेशानी है, बहुत बड़ी परेशानी है, लेकिन उनका आकलन नहीं करते कि वो रियलिटी में हमारे जो सक्सेस को पाने में, हमारे गोल को अचीव करने में वो रोड़ा अटका रही है या नहीं, इतनी बड़ी परेशानी है या नहीं। तो दोस्तों उनको जानने के लिए उन परेशानियों को, जो भी चीजें आपकी कमियां हैं, परेशानियां हैं, जो भी आपकी लक्ष्य को अचीव करने में आपको रोड़ा अटका रही है, उन चीजों को लिख लो। लिख के फिर उनका आकलन करो कि कौन सी छोटी है, कौन सी बड़ी है, और उसका उसी तरीके से निवारण करो। आधी परेशानियां तो आप जब लिखने बैठोगे तब उसका कारण जानने पर ही खत्म हो जाएंगी। आप ये सोचोगे कि ये तो परेशानियां नहीं थी, तो आधी परेशानी तो वैसे खत्म हो जाएंगी, और आधी परेशानी जब आप उनका कारण जान लोगे तब खत्म हो जाएंगी। और आधी परेशानियों का निकालने के लिए आप कोई फॉर्मूला फिट कर दो या उनको साइड में रख दो। परेशानियां दोस्तों हवा बनाकर मत बैठो, दिमाग में साइकोलॉजी मत बनाओ कि ये परेशानी है, ये मुझसे ऐसा होगा ही नहीं, कि मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैं कल नहीं कर पाया था तो आज भी नहीं कर पाऊंगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों। आप कल नहीं कर पाए थे बट आप आज कर सकते हो, आगे कर सकते हो आप। दोस्तों उसी चीज को देखते हुए मैं 4 लाइनों में आपको कुछ संदेश देना चाहता हूं। उस 4 लाइन को बड़े ध्यान से सुनिएगा और गौर कीजिएगा कि इतनी शिद्दत से निभाइए अपना किरदार, जिंदगी में इतनी शिद्दत से निभाइए अपना किरदार कि हर कोई करने लगे आपसे प्यार। जिंदगी में इतनी शिद्दत से निभाइए अपना किरदार कि हर कोई करने लगे आपसे प्यार। एक झलक पाने को लोग तरसते रहें, आपकी एक झलक पाने को लोग तरसते रहें, और पर्दा गिरने के बाद भी तालियां बरसती रहें, बरसती रहें। Thank you दोस्तों, नमस्कार।